Facebook other device logout setting. आप अपने फेसबुक को कैसे अलग अलग डिवाइस के ऊपर अगर लॉगिंग है उसको लॉग आउट कर पाएंगे, इजी तरीका है, इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगा। आप लोग अगर इस वीडियो को ध्यान से देखोगे आपको नो डाउट सारी चीज़ पता चल जाएंगे। सबसे पहले फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर आके आप लोग ये जो थ्री डॉट आइकन है ऊपर की तरफ लोगो है इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब आपको बिल्कुल नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी करके। इसके अंदर आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स वाला बटन आ जाएंगे, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे गाइस आप लोग क्लिक कर देते हैं, अब आपके सामने ये जो बॉक्स ओपन हो जाते हैं, इस बॉक्स के अंदर कहीं पर भी, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, जहाँ पर चाहे आप लोग क्लिक कर दीजिए। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं उसके बाद आपके सामने एक ऐसा ऑप्शन ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आपके अकाउंट सेंटर के सारे के सारे सेटिंग्स आ जाएंगे। अब आपको नीचे की तरफ आना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे ना पासवर्ड एंड सिक्योरिटी करके एक ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप लोग इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग होंगे एंड अब आपके सामने कुछ ऐसे पेज ओपन हो जाएंगे जहाँ पे आपको ये जो where you are logged in वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको सिंपली एक बार क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर एक चीज आप लोग नजर दीजिए, अगर आपके फेसबुक इंस्टाग्राम के साथ एक्टिवेटेड है तो उस केसेस पर आप लोग यहाँ पे देख पाओगे फेसबुक दिखाएंगे और अलग से नीचे आप, आपके इंस्टाग्राम दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब देखो गाइस, अगर आप फेसबुक को लॉग आउट करना चाहते हैं, फेसबुक के ऊपर सिंपली क्लिक कर दीजिए एंड फेसबुक के ऊपर जैसे गाइस आप लोग क्लिक कर देते हैं आपके सामने थोड़ा सा लोडिंग होंगे एंड उसके बाद आपके फोन के मतलब आपके सारे फोन, आपके डिवाइसेस जहां पर भी आपके फेसबुक लॉगिंग है वो सारे के सारे यहाँ पे दिखने के लिए मिल जाएंगे। अब इस केस पर एक चीज का ध्यान रहे, यहाँ पर दिस डिवाइस जैसे कि यहाँ पर लिखकर आ रहे हैं, अगर इसका मतलब ऐसे लिखकर आ रहे हैं तो ये जो डिवाइस है वो आपके ही डिवाइस है, मतलब जिस फोन के ऊपर आप काम कर रहे हैं उसी फोन का नाम यहाँ पे दिखाएंगे। और जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर नीचे की तरफ अगर मैं आता हूँ तो ये जो रियलमी एट फाइव जी करके आ रहे हैं या फिर यहाँ पे विंडोज करके आ रहे हैं, ये अलग अलग डिवाइस है। अगर आप लॉग आउट करना चाहते हैं तो सिंपली ये जो नीचे वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा बॉक्स ओपन हो जाएंगे। अगर आप विंडोज को जैसे कि यहाँ पर से रियलमी एट को इसको लॉग आउट करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आप लोग सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद नीचे जो लॉग आउट बटन है उसके ऊपर क्लिक कर दीजिए और आपके जो फेसबुक अकाउंट है वो सारे के सारे डिवाइस से ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो जाएंगे। देखिए इस चैनल के ऊपर हम काम की बात करते हैं, मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना क्योंकि यहाँ पर हम आपके वक्त को जाया नहीं करते हैं। लेफ्ट वाला वीडियो पे मैंने आपको बताया है आप अपने फेसबुक अकाउंट के नाम को कैसे चेंज कर सकते हैं इस अपडेट के बाद, और राइट वाला प्लेलिस्ट के ऊपर फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप के जितने भी सिक्योरिटी सेटिंग है वो सारे के सारे मैंने आपको बताए हैं। बीच वाला गोल बटन दबा के मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इन फ्यूचर और एक बार हमारा जरूर मुलाकात हो।